Hello everyone, welcome back to GKToday. मेरा नाम है रजनी और आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ satellite internet के बारे में कुछ ज़रूरी जानकारी, जो न सिर्फ आपके जनरल अवेयरनेस बल्कि किसी भी एग्ज़ाम्स के लिए महत्वपूर्ण साबित हो सकती है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का नया टॉपिक। आजकल पूरी दुनिया इंटरनेट से चलती है और हाई स्पीड इंटरनेट के लिए दुनिया भर में ऑप्टिकल फाइबर का इस्तेमाल होता है। फोर जी लगभग हर देश में मौजूद है ही और एक चौथाई से कुछ ज़्यादा देशों में फाइव जी भी आ चुका है। लेकिन इंटरनेट का इतना बड़ा नेटवर्क होने के बावजूद भी आज दुनिया भर की दिग्गज टेक्नोलॉजी कंपनियाँ इसको छोड़कर एक नई टेक्नोलॉजी पर दाव लगा रही है और वो टेक्नोलॉजी है satellite internet. गूगल और फेसबुक से लेकर अपने देश की जियो कंपनी भी इसी दिशा में काम कर रही है। लेकिन इन सब में जो सबसे तेज़ी से काम कर रही है वो है एलोन मस्क की कंपनी स्पेस एक्स का स्टारलिंक प्रोजेक्ट। स्टारलिंक ने भारत में अपनी बुकिंग भी शुरू कर दी थी, पर सरकार की तरफ से अभी से परमिशन नहीं मिल पाई। जब हम तेज़ इंटरनेट की बात करें तो उसके लिए ऑप्टिकल फाइबर की लाइन बिछानी पड़ती है और फिर भी उसकी देखभाल और मरम्मत भी करनी पड़ती है। बड़े शहरों में तो ज़्यादा दिक्कत नहीं है, लेकिन दूर दराज के गांव और पहाड़ों जैसे बीहड़ इलाकों में ऑप्टिकल फाइबर के द्वारा तेज़ इंटरनेट पहुंचाना एक और खर्चीला काम है। ऐसे में satellite internet इसका बहुत अच्छा विकल्प है, क्योंकि सैटेलाइट के द्वारा एक बहुत बड़े क्षेत्र को इंटरनेट सेवा दी जा सकती है। वैसे तो सैटेलाइट की मदद से इंटरनेट सर्विस कोई नई बात नहीं है, लेकिन इसके पहले इसकी स्पीड काफ़ी कम होती थी। हालांकि ऑप्टिकल फाइबर भी तुलना में ये अब तक भी कम है, फिर भी पहले की अपेक्षा इसमें काफ़ी सुधार हुआ है और काफ़ी बेहतरीन भी संभावना है। स्टारलिंक इस दिशा में तेज़ी से काम करते हुए अब तक 1700 से ज़्यादा सैटेलाइट पृथ्वी के लो अर्थ ऑर्बिट में भेज चुका है और भविष्य में लगभग तीस हज़ार सैटेलाइट और छोड़े जाने हैं, जिससे दुनिया के हर कोने में तेज़ इंटरनेट की सुविधा उपलब्ध हो सकेगी। इसके अलावा जियो ने एक लक्सेमबर्ग की विदेशी कंपनी से satellite internet के लिए हाथ मिलाया है। फेसबुक और अमेज़ॉन भी साथ मिलकर इसी दिशा में काम कर रही है। हालांकि तकनीकी समस्याएं अभी भी हैं, लेकिन अगर जल्दी उनका समाधान ढूंढ लिया गया तो भविष्य में दुनिया के किसी भी कोने में खड़े होकर तेज़ इंटरनेट से जुड़ा जा सकेगा और ख़राब नेटवर्क और कम स्पीड की समस्या से निजात पाई जा सकेगी। इसका सबसे ज़्यादा लाभ सुदूर और पिछड़े क्षेत्रों को होगा। साथ ही यह भारत के डिजिटल इंडिया के मिशन को सफल बनाने में काफ़ी बड़ा सहयोग दे सकता है।